आलू एक ऐसी सब्ज़ी है जो हर घर की रसोई में आसानी से देखने को मिल जाती है और वह रोज़ाना काम भी आती है। लेकिन आलू का इस्तेमाल आप ध्यान से करें, आलू का रंग थोड़ा भी बदला हुआ हो तो यह आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है। अक्सर हम खाने वाली चीज़ बच जाने पर फ्रिज में रख देते हैं, सोचते हैं कि अब ये फ्रेश रहेगी और ना ही सेहत को नुकसान देगी। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिन्हें हमें फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, वो हमारी सेहत के लिए हानिकारक साबित हो सकती है। इन्हीं चीज़ों में से एक है आलू। जी हाँ, आलू को भूलकर भी फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। जानिए आखिर क्यों। दरअसल आलू में स्टार्च मौजूद होता है और जब आप आलू को फ्रिज में रखते हैं तो फ्रिज का ठंडा तापमान आलू में मौजूद स्टार्च को शुगर में बदल देता है। यह शुगर खतरनाक केमिकल में तब्दील हो जाती है और इसका सेवन कई तरह के कैंसर का कारण बन सकता है। आलू हल्का सा भी ज़मीन के बाहर आता है और उस पर सूर्य की कितनी किरणें गिरती हैं, इसके कारण उसका कलर हरा हो जाता है। इससे आलू में सोलनील लेवल बढ़ जाता है, जो कैंसर का कारण बन सकता है। आलू काफ़ी दिनों तक पड़ा रहता है तो उसका कलर परिवर्तन होने लगता है। ऐसे में कई आलू हरे हो जाते हैं, कोई काला हो। ऐसे आलू को आप बिल्कुल भी यूज़ ना करें, आपकी सेहत को हानिकारक साबित होगा। जब आलू सिकुड़ने लगता है तो वह काफ़ी दिनों का हो जाता है। ऐसे लोग आपको बिल्कुल भी प्रयोग नहीं लेना चाहिए। यह आलू आपके शरीर में टॉक्सिक की मात्रा बढ़ा देता है, जो आपकी सेहत के लिए बहुत हानिकारक है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more.